प्रदेश के ग्रह मंत्री ताम्नदस साहू को अतिरिक्त क्रिशी मंत्री का प्रभार दिये जाने से उनके निवास इस्थान पर बधाई देने समर्थ को एवं शुबचिंत को का तांता लगा रहा। इस दोरान ग्रह मंत्री ताम्नदस साहू ने कहा कि इस मंत्री मंदल के बदलाव से आगामी विधासभा चुनाव में सकारात्म कसर पड़ेगा। हम भी यहां पहुंचे और उनसे कुछ चंद सवलात उनके बहुत अल्प समय में हमने उनसे किया तो देखते हैं उसके साथ कोई बादचित के खास अंच आये तो देख रहे हैं आप लगातार यहां पर मिलने मिलाने का दौर जारी है अपनी पी समस्याय लेकर लोग अग्र कुछ दिन पहले कुछ महीने पहले इस तरह का बदला और क्रिशी जैसे भाग कि आपको जिम्मेदारी सौफी गई है क्या कहना चाहेंगे जो जिम्मेदारी माननी मुख्यमंद्री जी ने हाई कमानने जो सौफ़ है उसके लिए मैं उनका आभार व्यक्ति करता हूं और जो जिम्मेदारी मुझे सौफी गई है मैं पूरी कोशिस करूँगा कि जनता के हित में, किशानों के हित में जो बेहतर काम हो सकता है जो लाब हुनको देने का है, जो सरकार की योजनाएं है उसके तहट हम प्रदेश के किशानों के लिए क्या और कर सकते हैं वैसे माननी मुख्यमंद्री जी के निर्देश पर हमारी सरकार लगातार किसानों के हीत में काम कर रही है चाहे वो किसानों की करजा माफ हो, धान खरीदी की बात हो 15 कुंटल से 20 कुंटल करने की बात हो किसानों के गोबर खरीदी की बात हो, बिजली वीलहाब की बात हो सीचाई करमाप की बात हो लगातार निरनाय करके क्रियानवीत करते जा रहे हैं माननी मंतिर रविन्च वबे जी ने अपने कारिकाल में बहुत ज़्यादा इस छेतर में काम करके आगे बढ़ाया है मैं पूरी कोशिस करूँगा कि उन कामों को और बेहतर तरीके से आगे कर सकूँ बगहिल वर्सिस बगहिल का एक ये मुद्धा नजर आ रहा है अभी ने चुना बनाए गया है घोशना पत्र का सयोज़त क्या ऐसा अशर पड़ेगा इसमें इसमें हमारे दल को कहीं कोई फरक पड़ेगा ऐसा मैं नहीं मानता क्योंकि सरकार बनने के बाद जितनी योजनाई बनी जितना कारिक्रम हुआ जितने कारी हम लोगों ने किये सर्वारा वर्ग के लिए जो योजनाय बना कर काम किये वो हमारे पक्ष में है और पूरी जनता खुश है इसलिए कहीं पर भी इस बात का कोई असर होगा ऐसा मैं नहीं मानता हूँ प्रदेश कॉंगरेस कमेटी PCC अध्यक्ष बनाए गया भी बैज सर को सरकार के पट्स में वातवरन पहले से बहुत अच्छा है काफी है और जितना भी फेर बदल होता है आवस्षिक्ता और परिस्थितियों के अनुसार होता है और यह जो वातवरन बना है इसमें और बेहतर प्रदरसन होगा और हम और काफी अच्छा परिनाम 75 प्लस दे पाएंगे ऐसा हम लोगों का मानना है अभी टाउन्शीफ वालों के लिए एक लीज का मुद्दा काफी गहराया हुआ है लीज के रेजिस्ट्री को लेकर जो शुरुवात की गई है माननी है भुपेश बगेल जी की निरदेश पर तो वहीं भाजपा विपक्षी लोग इसको चुनावी स्टंट मान रहे हैं उनका कहना है मालिकाना हक लीज धारियों को नहीं मिलेगा चुनावी स्टंट नहीं है जो लीज पहले हुआ है लीज धारियों के जो टर्म्स कंडिशन रहे हैं और वर्तमान में टर्म्स कंडिशन में क्या अंतर है उसको देख लें देख के बताएं तो अंतर महसूस किया जाएगा जबकि ऐसा कुछ नहीं है जो चर्चाएं हुई है उसके अंसार जो समझोता हुआ है उसके तहत में एक काम चल रहा है मैं तो अपने विधान सभा के रिसाली नगर निगम छेतर के लोगों से भी कहना चाहूंगा कि आप लोग भी जल्दी से जल्दी इसका फाइदा उठाएं और क्यों की काफी लंबे अर्से बाद यह फिर से लीज खुला है अपको बहुत बहुत धन्यवाद आपको आपके चेनल को और जो चेनल देखेंगे सुनेंगे उन सब को भी बहुत बहुत धन्यवाद तो ये थी प्रदेश की घ्रीमती दामधः साहु एक साथ इनने कई भी भाग की जुम्मिधारी के साथ में एक विभाग इनको क्रुशी का भी दे दिया गया है। उन्होंने भी हमसे बात करते भी चर्चा करते भी कहा है कि इस विभाग का निर्वान वो काफी अच्छे से करेंगे। और कई सारे मुद्धो को लेकर उने हमसे चर्चा किये, लगातार हमारे साथ बनी रही है और देखते रही है, Grand Italian News, नमस्कार.